हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो के अंदर हम स्टार्ट करने जा रहे हैं अपना new chapter, chapter number 8, that is motion. Motion chapter के अंदर ये जो आपका पैराग्राफ दिया गया है प्यारे बच्चों, इसके अंदर क्या-क्या मेन पॉइंट्स है वो मैंने आपके लिए अंडरलाइन कर रखे हैं। मेरी रिक्वेस्ट है आपसे, आप ncert की बुक के लाइन टू लाइन सारे चैप्टर्स को रीड करा करें, क्योंकि हर एक लाइन में बड़े अच्छे एग्जाम्पल्स होते हैं जो आपके शॉर्ट जो क्वेश्चन आंसर क्वेश्चन आंसर्स हैं बेटा आपके 1 मार्क्स के, उनमें आपकी हेल्प करेंगे। So let us start this chapter. इस चैप्टर में आपको बताया गया है कि एक्चुअली motion क्या है, राइट right? जैसे एग्जाम्पल के तौर पे, जैसे आपके बर्ड्स फ्लाई करते हैं, फिश स्विम करती है, आपकी जो आर्टरी या Veins के अंदर ब्लड का motion है, इवन आपके प्लैनेट, स्टार, गैलेक्सी, गैलेक्सीज सारे आपके किसमें है, motion के अंदर। सो ओवरऑल अगर शॉर्ट फॉर्म में बोला जाए तो जब ऑब्जेक्ट आपका motion में होता है तो वो अपनी पोजीशन को चेंज करता है with respect to time, right. लेकिन कई ऐसे भी हैं आपके motion जो आपके डायरेक्ट ना होके इनडायरेक्ट होते हैं। मतलब एक्चुअली तो वो मूव कर रहे हैं लेकिन हमें वो ऐसे डायरेक्टली मूव करते नहीं दिखाई देते। एग्जाम्पल लिया है इसने एयर का। अब हम बोलते हैं एयर आपकी मूव कर रही है, तो हमें कैसे पता चलता है एयर मूव कर रही है? अगर आपके ट्रीज के लीव्स आपके मूव कर रहे हैं, आपकी ब्रांचेस ट्री की मूव कर रही हैं, डस्ट पार्टिकल आपके मूव कर रहे हैं, तो हम क्या आइडिया लगाते हैं कि हमारी एयर मूव कर रही है। ऐसे ही जैसे आपके सीजन चेंज होते हैं, जैसे आपका सनराइज है, सनसेट है, तो एक्चुअली हो क्या रहा है यहाँ पे, जब आपके सीजन चेंज होते हैं या आपका सनराइज होता है, सनसेट होता है, आपकी अर्थ मूव करती है प्यारे बच्चों। लेकिन अब एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी अराइज होता है यहाँ पे, if it is true why do not we directly precise the motion of the earth? तो हमें डायरेक्ट आपकी अपनी अर्थ मूव क्यों नहीं करी, करती दिखाई देती है ना? तो उसके लिए आपको एक छोटी सी आपको बात समझनी होगी। वो बात क्या है कि कोई भी ऑब्जेक्ट होता है प्यारे बच्चों, वो जब मूव करता है तो किसी सेकेंड पर्सन के रिगार्ड में हम ये बताते हैं कि वो स्टेशनरी है, मीन्स वो रेस्ट पे है या वो motion कर रहा है। आपको ये अर्थ वाला एग्जाम्पल तब समझ में आएगा, तब क्लियर होगा जब आप ये पैराग्राफ अच्छे से समझ पाएंगे। इस पैराग्राफ में एक एग्जाम्पल देके बताया गया है कि जब कोई चीज किसी दूसरी चीज के रिस्पेक्ट में मूव करती है, जैसे अगर सपोज बस के अंदर कोई पैसेंजर बैठे हैं तो उनको क्या लगेगा कि जो रोड साइड के ट्रीज हैं वो मूव कर रहे हैं, वो भी बैकवर्ड है ना। लेकिन वहीं पे अगर रोड साइड पे एक पर्सन आपका स्टैंडिंग है, खड़ा है, उसको बस मूव करती दिखाई देगी, है ना। तो आप ये देखें आप कि जब आपका देखने का व्यू चेंज होता है तो विद रिस्पेक्ट टू दूसरी चीज motion में आ जाती है।
इस एग्जाम्पल में बस के अंदर जो पर्सन्स बैठे हैं वो आपस में रेस्ट पे दिखाई दे रहे हैं, लेकिन बाहर रोड के ऊपर कोई बंदा जो बैठा है, कोई भी पर्सन है, उसको बस और बस के पैसेंजर motion में दिखाई दे रहे हैं। इसका क्या मीनिंग है बच्चों? What do these observation indicate? ये ऑब्जर्वेशन क्या बताती हैं? ये ऑब्जर्वेशन ये बताती हैं बेटा कि बहुत सारे most motions are complex. Complex मतलब वो आपके इजी नहीं है, वो बहुत सारी चीजों का मिक्सचर है। तो आप यहाँ से क्या समझे? यहाँ से हम ये समझे क्योंकि हम तो अर्थ के ऊपर हैं तो इसीलिए हमें अर्थ मूव करती नहीं दिखाई दे रही। जैसे उस बस के पैसेंजर्स को सारे पैसेंजर्स किस पे दिखाई देते हैं? रेस्ट पे। लेकिन अगर हम स्पेस में जाके मून पे पहुँच जाएँ एग्जाम्पल के तौर पे, तो हमें मून से अर्थ आपकी मूव करती दिखाई देगी, क्योंकि अब हमारा जो ऑब्जर्वेशन का जो रेफरेंस पॉइंट है वो चेंज हो गया है। सो आई होप आपको ये जो मैंने आपको बात क्लियर करने की कोशिश की है ये आपको थोड़ी क्लियर हुई होगी। किसी स्टूडेंट को नहीं हुई है तो आगे के वीडियो में जब एक दो टॉपिक और पढ़ेंगे हम इससे रिलेटेड तो और आपको अच्छे से क्लियर होगी। अब यहाँ पे आपका बताया गया है प्यारे बच्चों कि motion आपका स्ट्रेट लाइन में नहीं होता, आपका सर्कुलर भी हो सकता है, आपका वाइब्रेशनल भी हो सकता है, इवन कई सिचुएशन में आपका कॉम्बिनेशन भी हो सकता है। तो कॉम्बिनेशन कहाँ पे होता है, एक एग्जांपल लेती हूँ मैं। कार जब आपकी मूव करती है रोड पे तो जो कार के व्हील्स हैं आपके वो आपका सर्कुलर motion ट्रैक को फॉलो करते हैं, लेकिन व्हील आपका सर्कुलर motion फॉलो करते करते रोड के ऊपर लीनियरली आपका मूव करते हैं आगे, है ना। ये तो नहीं होता ना कि कभी आपके कार के टायर ऊपर गए तो बॉडी नीचे आ गई, नहीं, ऐसा नहीं होता। कार के व्हील सर्कुलर motion अटेन करके कार को लीनियरली रोड के ऊपर आगे लेके जाते हैं। So that is the example of combination of the motion, right. लेकिन इस चैप्टर के अंदर हम जितने भी, अ, डिस्कस करेंगे टॉपिक वो सारे होंगे motion of object along a straight line. इन सारे मोशंस को कुछ सिंपल इक्वेशंस और ग्राफ की हेल्प से हम अंडरस्टैंड करेंगे। और बिल्कुल चैप्टर के लास्ट में एक टॉपिक डाला गया है सर्कुलर motion से रिलेटेड, तो उसको भी हम डिस्कस करेंगे। सो आई होप आपको जो कंप्लीट चैप्टर motion का जो इंट्रोडक्शन वाला पार्ट है वो आपको क्लियर हुआ है। अब नेक्स्ट टॉपिक है वो है आपका डिस्क्राइबिंग motion. आप motion को डिस्क्राइब करें तो motion को डिस्क्राइब करने के लिए इस पूरे पैराग्राफ में आपको बताया गया है कि हमारे पास एक रेफरेंस पॉइंट होना चाहिए बेटा, जिसके रिस्पेक्ट में हम दूसरी बॉडी को motion या रेस्ट में बोलेंगे, और रेफरेंस पॉइंट को बोला जाता है ओरिजिन। ठीक है, इसमें एक रेलवे स्टेशन का एग्जाम्पल लिया गया है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे एक स्कूल है बेटा, ठीक है, वो किसी विलेज से, गाँव से 2 किलोमीटर नॉर्थ है।
of the railway station. Railway station हमने रेफरेंस पॉइंट माना है, उससे नॉर्थ में टू किलोमीटर चल के एक विलेज के अंदर है। तो हम अपने अकॉर्डिंग, अपनी सहूलियत के अकॉर्डिंग हम रेफरेंस पॉइंट को अलग-अलग भी मान सकते हैं। अब आपको मैं ये सारी बात एक एग्जाम्पल के थ्रू समझाती हूं। आप ये डायग्राम देखें बुक में, इसमें ओ पॉइंट है, ये ओरिजिन है, और अलोंग एक्स एक्सिस सारे आपके डिस्टेंस किसमें है, किलोमीटर में है। इस रेफरेंस पॉइंट में जो आपके डिस्टेंस दिए गए हैं ये फाइव किलोमीटर है, टेन है। फाइव फाइव के गैप के बाद आपके सारे डिस्टेंस हमने लिखे हैं। तीन पॉइंट हमने माने हैं ए बी सी। अब इन तीन पॉइंट के अकॉर्डिंग मैं आपको ये पूरा टॉपिक एक्सप्लेन करूंगी। तो टॉपिक है motion along a straight line. सबसे स्टार्टिंग में कोई ऑब्जेक्ट ओ पे है, वो ओ से सी पे जाएगा, फिर बी पे और फिर लास्ट में ए पे। ठीक है, वो आपका वापस भी आ सकता है ए से बी पे, बी से सी पे और वापस ओ पे भी आ सकता है। तो इस टॉपिक के थ्रू आपको डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट का के बारे में बताया गया है कि डिस्टेंस क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट क्या होता है। डिस्टेंस होता है टोटल पाथ कवर्ड और डिस्प्लेसमेंट होता है शॉर्टेस्ट पाथ कवर्ड। डिस्टेंस आपका स्केलर क्वांटिटी होता है, मींस आपके सिर्फ मैग्नीट्यूड पे डिपेंड करता है। डिस्प्लेसमेंट आपका होता है वेक्टर क्वांटिटी जो magnitude as well as direction पे डिपेंड करता है। तो ये जो मैंने आपको ये वर्ड्स यूज किए हैं ये सारा वन बाय वन करके डिस्कस करते हैं। तो इस, इस वाले पैराग्राफ में जस्ट आपको ये मैंने अभी आपको एक्सप्लेन किया, ये बात बताई गई है। ये वाले पैराग्राफ में क्या बताया गया है, इसमें बताया गया है suppose total path length covered by an object O A plus A C. आपका ऑब्जेक्ट ओ से चला, ए तक गया, फिर ए से वापस कहां पे आया, सी तक। तो ओ से लेके ए तक सिक्सटी सेंटीमीटर है, नॉट सिक्सटी सेंटीमीटर बेटा, sixty kilometre, sorry for that. So O A आपका है सिक्सटी किलोमीटर। ए से लेके सी तक आप काउंट कर सकते हैं, फाइव फाइव का डिस्टेंस है, तो टोटल आपका हो गया थर्टी फाइव। देखो सेवन आपके हैं, एक आपका लिस्ट काउंट फाइव है, तो सेवन फाइव जा थर्टी फाइव। सो ए से लेके सी तक आपका डिस्टेंस कितना है, थर्टी फाइव किलोमीटर। दोनों को ऐड करेंगे तो जो टोटल पाथ लेंथ आएगी वो आएगी ninety five kilometre. So this is the distance cover by the object. इसको हम बोलेंगे डिस्टेंस। मीन्स डिस्टेंस को जिस फिजिकल क्वांटिटी ने डिफाइन किया वो है मैग्नीट्यूड, मीन्स मेजरमेंट। नाइन्टी फाइव जो है ये आपका है मैग्नीट्यूड, किलोमीटर ये इसके यूनिट है डिस्टेंस की। लेकिन सपोज आप ए से लेके जब सी पे जा रहे हैं, आप यहां देखें डिस्प्लेसमेंट को इसने कैसे डिफाइन किया है। From this example we can find out the distance of the final position C of the object from the initial position O.
This difference will gives us the numerical value of the displacement. अब अगर हम बात करें इनिशियल और फाइनल पोजीशन की, स्टार्टिंग तो कहां से की थी, ओ से, लेकिन हम घूम फिर के कहां पे आ गए, सी पे। तो C is the final position. तो मैं अगर डिस्प्लेसमेंट की बात करूं तो डिस्प्लेसमेंट होता है फाइनल पोजीशन माइनस में initial position, means shortest distance measure from the initial to the final position of an object is known as displacement. Displacement को समझने के लिए हमें एक और एग्जांपल लेना पड़ेगा, हम इस एग्जांपल से नहीं समझ पाएंगे। तो आप यहां देखें, अब की बार हम मैग्नीट्यूड के साथ में डायरेक्शन को भी लेके चलेंगे। So let us start. Consider the example given in figure 8.1. O to A. अगर मैं O से लेके A की बात करूं तो मेरे पास डिस्टेंस कवर था 60 kilometre. The magnitude of displacement is also 60 kilometre during its motion from O to A and back to B. अगर हम वापस A से B पे आते हैं तो ये जो अपना डिस्टेंस है ये आपका है 25. सो टोटल डिस्टेंस कितना हो गया, 60 प्लस 25, 85 किलोमीटर। मैं किसकी बात कर रही हूं, सिर्फ मैग्नीट्यूड जिसको डिस्टेंस बोलते हैं। आगे आप देखिए इस पैराग्राफ में क्या बताया गया है, while the magnitude of the displacement, लेकिन अगर डिस्प्लेसमेंट की बात की जाए तो डिस्प्लेसमेंट होता है फाइनल पोजीशन माइनस में इनिशियल पोजीशन। तो आप यहां से देखें हमने स्टार्ट कहां से किया था, ओ से, एंड कहां पे किया, बी पे। सो ओ से लेके बी तक ये जो डिस्टेंस है आपका, ये इसको बोलते हैं डिस्प्लेसमेंट, फाइनल माइनस इनिशियल, ये आपका 35 है। तो इसका मतलब है डिस्प्लेसमेंट का मैग्नीट्यूड हुआ 35 और डिस्टेंस का मैग्नीट्यूड हुआ 85। तो हम क्या बोल सकते हैं, डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट आपके इस केस में इक्वल नहीं है, है ना, डिफर डिफर है। और अगर मैं एक एग्जांपल लूं, मैंने ओ से स्टार्ट किया, ए पे गई, फिर बी पे, फिर सी पे, फिर वापस ओ पे आ गई। That means initial and final position is same. So आपका डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा जीरो, लेकिन डिस्टेंस आपका होगा 60 प्लस 60, 120, राइट। सो ये और एग्जाम्पल है। तो यहां से क्या बात पता चलती है, नंबर 1, डिस्टेंस कभी भी जीरो नहीं होता, लेकिन डिस्प्लेसमेंट आपका जीरो हो सकता है। डिस्टेंस आपका हमेशा पॉजिटिव होता है, डिस्प्लेसमेंट आपका पॉजिटिव नेगेटिव जीरो भी हो सकता है। सो कहने का मतलब है बेटा, distance and displacement are used to describe the overall motion of an object, जो पूरा लोकेट करते हैं रेफरेंस पॉइंट से, मींस इनिशियल पोजीशन से किसी टाइम पे जो आपको गिवन है। सो आई होप आपको यहां से डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट का जो फंडा है वो क्लियर है, ठीक है, कि डिस्टेंस आपका स्केलर है, डिस्प्लेसमेंट आपका वेक्टर है। डिस्टेंस आपका डिस्प्लेसमेंट के इक्वल हो सकता है, और ग्रेटर हो सकता है, लेकिन डिस्प्लेसमेंट आपका कभी भी डिस्टेंस से ग्रेटर नहीं होगा। तो ये कुछ बातें जो हमें पता चली। एक और भी बात हम डिस्कस कर सकते हैं यहाँ पे, डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट दोनों की यूनिट सेम होती है, मीटर, ऐसा यूनिट, ठीक है। अब आप ये देखें, आपके चैप्टर के बीच में एक्टिविटीज दी गई हैं। सो डियर स्टूडेंट, एक्टिविटीज का, एग्जाम्पल का, इंटेक्स्ट क्वेश्चन आंसर्स का और लास्ट में एक्सरसाइज का मैं अलग से वीडियो बनाऊंगी, क्योंकि सेम वीडियो में लेंथ ज्यादा हो जाएगी, टाइम ज्यादा हो जाएगा, आपको इतने अच्छे से समझ में भी नहीं आएगा। सो, उसके लिए मैं सेपरेट वीडियो आपकी बनाऊंगी, तो आप उस टाइम पे उन वीडियोस को देख के अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। Next topic is uniform motion and non uniform motion. Uniform motion क्या होता है बेटा, इस पैराग्राफ में बताया गया है। जैसे सपोज आप फर्स्ट सेकंड में फाइव किलोमीटर ट्रेवल करते हैं, नेक्स्ट सेकंड में भी फाइव, उससे नेक्स्ट सेकंड में भी फाइव, उससे नेक्स्ट में भी फाइव। कहने का मतलब as the object covers equal distance in equal interval of time, equal distance equal time में कवर करते हैं तो इसको बोलते हैं यूनिफॉर्म मोशन। लेकिन टाइम इंटरवल बहुत शॉर्ट है। अपनी डे टू डे की लाइफ में ऐसा नहीं होता बेटा। डे टू डे की लाइफ में आप क्या करते हैं, अनइक्वल डिस्टेंस ट्रेवल कर सकते हैं इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में, राइट। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे आपकी एक कार है, वो क्राउडेड स्ट्रीट पे ट्रेवल कर रही है, आपका एक पर्सन जॉगिंग कर रहा है किसी पार्क में, तो ये दोनों टाइप के एग्जाम्पल क्या है, इनमें आप अनइक्वल डिस्टेंस कवर करते हो, अनइक्वल टाइम में बोल सकते हो, इक्वल टाइम में बोल सकते हो। सो ये एग्जाम्पल है नॉन यूनिफॉर्म मोशन का। सो आई होप आपको ये छोटा सा एग्जाम्पल क्लियर है। Next topic is measuring the rate of motion. Means motion के साथ में हमने रेट भी लगा दी। आप एक बात हमेशा ध्यान रखना बेटा, अगर कभी भी ऐसा कुछ मिले ना आपको, rate of motion, rate of power, rate of speed, rate कहीं पे भी मिले तो आपको वो चीज विद रिस्पेक्ट टू टाइम बताई गई है या आपको समझाई गई है। यहां पे देखें, इस एग्जाम्पल में क्या दिखाया गया है, एक बॉलर है, वो एक बॉल को क्या कर रहा है, थ्रो कर रहा है, फेंक रहा है विद रिस्पेक्ट टू टाइम। तो आपने कई बार नोट किया होगा जब आप क्रिकेट का मैच देखते हैं, स्क्रीन के ऊपर नीचे आपका बॉल का बॉलिंग स्पीड आती है किलोमीटर पर आवर के अंदर, है ना, विद रिस्पेक्ट टू टाइम। तो वो आपको रेट ऑफ मोशन बताता है कि बॉल किस रेट से आपकी जा रही है। ऐसे ही जब आपका कोई व्हीकल रोड के ऊपर ट्रैवल करता है तो वहां पे स्पीड लिमिट लिखी होती है, वो भी आपके किलोमीटर पर आवर में होती है, आप कभी नोट करना, राइट। तो मैं आपको थोड़ा समझाने की कोशिश करती हूँ जो आपकी बुक में यहाँ पे गिवन है।
आप यहाँ देखिए बेटा, जैसे ये जो मैंने एग्जाम्पल बताया है इसी के बारे में इस फर्स्ट पैराग्राफ में डिस्कस किया गया है। अब हम बात करते हैं the rate at which object moves can be different. Different object can move at the same rate, same rate. कुछ ऑब्जेक्ट आपके सेम रेट पे मूव करते हैं, कुछ आपके डिफरेंट पे। जो फिजिकल क्वांटिटी आपका, आपके motion को विद रिस्पेक्ट टू टाइम बताती है उसका नाम होता है स्पीड। और स्पीड की यूनिट होती है मीटर पर सेकेंड। लेकिन कई बार आप सेंटीमीटर पर सेकेंड, किलोमीटर पर आवर में भी उसको डिफाइन कर सकते हो। लेकिन अगर मैं बात करूँ एसआई यूनिट की तो वो आपकी होती है मीटर पर सेकेंड या मीटर सेकेंड इनवर्स भी आप बोल सकते हो। स्पीड को डिफाइन करने के, करने के लिए सिर्फ मैग्नीट्यूड की रिक्वायरमेंट होती है। और आपके day to day, day to day life के ऑब्जेक्ट आपके कैसे motion करते हैं, अटेन नॉन यूनिफॉर्म motion, ये सारा इसमें बताया गया है। क्योंकि नॉन यूनिफॉर्म motion है, कभी कम motion कभी ज्यादा। आपको रोड पे, जैसे आप घर से चलते हैं तो आपको लगता है रोड खाली है तो आप अपने व्हीकल की स्पीड को इंक्रीज कर लेते हैं, लेकिन आगे चल के जब क्राउडेड रोड आता है, बहुत सारे व्हीकल्स आते हैं, तो आप अपने व्हीकल की स्पीड को कम करते हैं। लेकिन अगर मैं बात करूँ ओवरऑल स्पीड की तो वो आपकी एवरेज स्पीड होती है, वही लेना ठीक होता है। इसका मैथमेटिकल जो फॉर्मूला है वो होता है average speed is equal to total distance travelled upon total time taken. यहाँ पे एवरेज स्पीड का सिंबल आपके ncert की बुक में वी लिया गया है, टोटल डिस्टेंस एस लिया गया है, टाइम के लिए टी सिंबल लिया गया है। प्यारे बच्चों, ये जो आपकी नोटेशन होती हैं ये बुक टू बुक वेरी कर सकती हैं आपकी, तो आप इनको रटना नहीं, आपको इनको ऐसे लर्न नहीं करना। आप बुक टू बुक इसको चेंज करेंगे, आपको सिर्फ ये याद रखना है कि एवरेज स्पीड का फॉर्मूला ये होता है, सिंबल आप कोई भी ले लें। कई बुक में स्पीड के, स्पीड को एस से दिखाया जाता है, वेलोसिटी को वी से दिखाया जाता है, तो इसलिए मैं कह रही हूं कि आप कंफ्यूज ना होना। यहाँ पे ncert की बुक में स्पीड को वी से और डिस्टेंस को एक्स से रिप्रेजेंट किया गया है। अब इसमें यह बताया गया है कि एवरेज स्पीड क्यों ली, सिंपल स्पीड क्यों नहीं लिखा। तो आप यहाँ देखें, एक एग्जाम्पल के थ्रू में बताया गया है आपको कि एक कार है जो 100 किलोमीटर का डिस्टेंस ट्रेवल करती है 2 आवर्स में, तो उसकी एवरेज स्पीड है 50 किलोमीटर। अब इसका ये मीनिंग नहीं है बेटा कि उसके पूरे टाइम उसने अपनी स्पीड को 50 रखा। कई बार उसने 50 किलोमीटर पर आवर से अपनी गाड़ी को फास्टर ट्रेवल करवाया, कई बार स्लोअर, लेकिन ओवरऑल जब एवरेज देखी गई तो वो कितनी थी, 50 kilometre per hour. So I hope आपको यहाँ तक क्लियर है। इसी सीक्वेंस में नेक्स्ट टॉपिक है स्पीड विद डायरेक्शन। अब अगर हम स्पीड को डायरेक्शन भी दे दें तो उसका एक नया नाम होगा, that is velocity, right. So velocity is the speed of object moving in the definite direction, right. तो यहाँ पे जैसे एवरेज स्पीड लिया, ऐसे हम एवरेज वेलोसिटी लेंगे, ठीक है। एवरेज वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या होगा यहाँ पे, initial velocity plus final velocity upon में 2।
इनिशियल वेलोसिटी को यू से लिखा जाता है, फाइनल वेलोसिटी को वी से लिखा जाता है, रिप्रेजेंट किया जाता है। लेकिन दोनों की स्पीड और वेलोसिटी दोनों की यूनिट क्या रहती है? सेम, मीटर पर सेकेंड या मीटर सेकेंड इनवर्स। प्यारे बच्चों, कई बच्चों के कई बारी क्यूरी आती है कि मैम एवरेज वेलोसिटी का तो फॉर्मूला है initial velocity plus final velocity by two, लेकिन हम सिंपल वेलोसिटी का फॉर्मूला जब पढ़ते हैं तो वो होता है change in position with respect to time. बिल्कुल ठीक बात है प्यारे बच्चों, एवरेज की जब बात आएगी तो, तो आपको ये फॉर्मूला लेना है, और सिंपल वेलोसिटी की जब बात आएगी तो आपको change in position, change in position होता है फाइनल फाइनल पोजीशन माइनस में initial position with respect to two. ऐसा क्यों? मैं आपको एक फॉर्मूला बताती हूँ वेलोसिटी का। वेलोसिटी का फॉर्मूला होता है change in position with respect to time taken. मैं सिंपली टाइम लिखती हूँ। Change in position, change in position को हम क्या बोल सकते हैं? डिस्प्लेसमेंट अपॉन में टाइम, राइट। अब डिस्प्लेसमेंट क्या होती है? Final position minus initial position. So इसीलिए हमने वेलोसिटी को क्या बोला? Displacement upon time. ऐसे ही हम स्पीड को लिख सकते हैं डिस्टेंस अपॉन टाइम। स्पीड को क्या लिख सकते हो आप? Distance upon time. तो एक नया फॉर्मूला भी आपको मैंने यहाँ पे कराया है। ये student, next topic is rate of change of velocity, right. तो देखो वेलोसिटी के आगे रेट लगा है तो वेलोसिटी को विद रिस्पेक्ट टू वो टाइम आपको बताना चाहता है। यहाँ पे समझाया गया है कि यूनिफॉर्म motion जब ऑब्जेक्ट का होता है तो आपकी वेलोसिटी रहती है कांस्टेंट, राइट। तो चेंज इन वेलोसिटी क्या हो जाएगी? जीरो, क्योंकि फाइनल माइनस इनिशियल करेंगे तो वेलोसिटी सेम है तो क्या रहेगा आंसर? जीरो। लेकिन नॉन यूनिफॉर्म motion में वेलोसिटी आपकी टाइम के साथ चेंज होती है, वो जीरो नहीं होती। So change in velocity of an object any time interval is not zero. तो आप फिर उसको कैसे डिफाइन करेंगे? तो उसको डिफाइन करने के लिए एक नया वर्ड आया है, that is acceleration, which is the measure of the change in the velocity of an object per unit time. So acceleration का क्या फॉर्मूला है? Change in velocity upon time taken. Change in velocity means final velocity minus initial velocity upon में टी। अब आपको यहाँ पे यह बताया गया है कि अगर वेलोसिटी और एक्सेलरेशन की डायरेक्शन सेम है तो आप एक्सेलरेशन को पॉजिटिव लोगे, अगर वेलोसिटी और एक्सेलरेशन की डायरेक्शन आपकी डिफर है तो आपकी एक्सेलरेशन को हम नेगेटिव लेते हैं। नेगेटिव एक्सेलरेशन को रिटार्डेशन और डी एक्सेलरेशन भी बोल सकते हैं।
यहाँ आगे देखें बेटा, अगर वेलोसिटी आपकी इंक्रीज होती है, डिक्रीज होती है इक्वल इंटरवल पे, तो आपका होगा यूनिफॉर्म, यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन। लेकिन अगर आपकी वेलोसिटी इंक्रीज और डिक्रीज होती है अनइक्वल इंटरवल ऑफ टाइम के साथ, तो उसको बोलेंगे non uniform acceleration. So I hope आपको ये क्लियर है। साथ ही आप ऐसा यूनिट भी देखें एक्सेलरेशन की, मीटर पर सेकेंड स्क्वायर या metre second minus two. This is the unit, SI unit of acceleration. एक और बात, क्योंकि एक्सेलरेशन डिपेंड करती है वेलोसिटी पे, वेलोसिटी डिपेंड करती है डिस्प्लेसमेंट पे, और डिस्प्लेसमेंट होता है vector quantity. So that's why displacement, velocity and acceleration ये आपकी तीनों होती हैं वेक्टर क्वांटिटी, क्योंकि इनके पास मैग्नीट्यूड भी होता है और डायरेक्शन भी होती है। लेकिन डिस्टेंस, स्पीड, ये दोनों आपकी फिजिकल क्वांटिटी होती है स्केलर, क्योंकि ये जस्ट आपके मैग्नीट्यूड पे डिपेंड करती हैं। नेक्स्ट है आपका graphical representation of motion. Motion को ग्राफिकली कैसे आप रिप्रेजेंट करेंगे, सो इसको डिस्कस करते हैं। यहां देखिए students, graph provide a convenient method of present, present basic information about a variety of events. जो डे टू डे लाइफ के आपके इसमें एग्जाम्पल्स हैं, जैसे एग्जाम्पल के तौर पे जब टेलीकास्ट करते हैं हम वन डे क्रिकेट मैच का, वर्टिकल बार ग्राफ आपका होता है, वो आपकी रन रेट को शो करता है किसी भी टीम के, जो भी कोई टीम है आपकी, राइट। जैसे इंडिया ऑस्ट्रेलिया है, तो कोई भी एक टीम की जो रन रेट होती है वो आपकी वर्टिकल बार ग्राफ से दिखाई जाती है। ऐसे ही जो ऑब्जेक्ट के motion होते हैं बेटा, to describe the motion of an object we can use line graphs. साथ ही इसमें बताया गया है such as distance, velocity, another quantity such as time. Time के साथ ये कैसे एक दूसरे पे डिपेंड है, ये आपके ग्राफ इस चीज को शो करते हैं। सबसे पहला ग्राफ है आपका, वो है distance time graph. Okay, so distance time graph के अंदर ये स्टूडेंट आप फर्स्ट ग्राफ में देखें, distance time graph, the change in the position of an object with time can be represented on the distance time graph. इसमें अलोंग एक्स एक्सिस टाइम लिया गया है, वाई एक्सिस पर डिस्टेंस लिया गया है। ये जो ग्राफ है आपका प्यारे बच्चों, ये यूनिफॉर्म स्पीड के लिए, नॉन यूनिफॉर्म स्पीड्स के लिए, रिमेन एट रेस्ट, किसी भी पोजीशन ऑब्जेक्ट की के लिए बनाया जा सकता है। ये जो आपको दिखाया गया है, मैं इसकी बात करूं अगर, तो ये है आपका equal distance at equal interval of time, इसको बोलते हैं यूनिफॉर्म स्पीड ग्राफ, राइट, जिसके अंदर distance is directly proportional to time.
अब अगर हम इस डिस्टेंस टाइम से स्पीड निकालना चाहें तो वो हम निकाल सकते हैं। सपोज हम ओ ए एक स्मॉल पोर्शन इस ग्राफ पे कंसीडर करते हैं, एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं, उसको मीट करते हैं, तो O B sorry A B C एक ट्रायंगल है जिसको लोग अगर हम एक्स एक्सिस देखें और वाई एक्सिस देखें तो इसके इनिशियल फाइनल पॉइंट आप यहाँ देखें, ये है टी टू और T one. So that means A C को हम लिख सकते हैं T two minus T one. ऐसे ही हम अगर बी सी को देखना चाहें तो हमारे पास होगा S two by S one. इसके अंदर अगर हम ट्रायंगल लॉ अप्लाई करें, राइट एंगल लॉ, या सिंपल आप इसके अंदर स्लोप भी निकालें इसका, तो परपेंडिकुलर बाय क्या होता है आपका, यहाँ पे देखें परपेंडिकुलर बाय आपका क्या हो जाएगा, बेस हो जाएगा। आपके पास एक फॉर्मूला होता है बेटा, आपको थोड़ा एक्स्ट्रा नॉलेज के लिए बता रही हूं मैं, स्लोप होता है टेंजेंट थीटा। एक फॉर्मूला होता है पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, मीन्स परपेंडिकुलर बाय बेस। तो इस ट्रायंगल के अंदर बीसी परपेंडिकुलर है और एसी बेस है, तो दोनों की वैल्यू जब पुट करोगे तो S two minus S one by T two minus T one, इस पूरे पैराग्राफ में ये बात बताई गई है। तो यहाँ से आप उसकी स्पीड को डिफाइन कर सकते हो, निकाल सकते हो। ऐसे ही जो टेबल है आपकी, ये आपकी दी गई है बेटा एक्सेलरेटेड motion के लिए। एक्सेलरेटेड motion को नॉन यूनिफॉर्म भी बोलते हैं। सो अगर मैं बात करूँ नॉन यूनिफॉर्म स्पीड का ग्राफ कैसे बनेगा, सेम डिस्टेंस टाइम के बीच में अगर प्लॉट करना हो तो आप इस टेबल को देखें। टू टू सेकेंड का टाइम इंटरवल लिया गया है और सपोज ये आपका डिस्टेंस है। इसके लिए अगर आप ग्राफ प्लॉट करते हैं तो आपका ये ग्राफ आता है। इस ग्राफ में आप देखें ये आपका एक लीनियर ना होके नॉन लीनियर ग्राफ है, ठीक है। तो इसको बोलेंगे non linear variation of the distance with respect to time, और ऐसे ग्राफ को बोला जाता है नॉन यूनिफॉर्म स्पीड के लिए। यहाँ पे आपको एक और भी बात डिफाइन की गई बेटा, यहाँ पे आप ध्यान दें, नॉन जो आपकी यूनिफॉर्म स्पीड है ये बात की गई है यूनिफॉर्म की। तो यूनिफॉर्म के बारे में एक और बात आपको बताना चाहती हूँ। Note that you can also use the term uniform velocity in place of uniform speed. आप यूनिफॉर्म वेलोसिटी को भी वर्ड यूज कर सकते हो स्पीड की बजाय। क्यों? अगर आपका डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट आपका सेम है, मींस मैग्नीट्यूड ऑफ डिस्टेंस और मैग्नीट्यूड ऑफ डिस्प्लेसमेंट अगर आपका सेम है, उस केस में हम यूनिफॉर्म स्पीड को यूनिफॉर्म वेलोसिटी भी बोल सकते हैं। ये आप बहुत इंपॉर्टेंट बात है, हमेशा याद रखना बेटा ये। Next topic is velocity time graph. अब की बार अलोंग एक्स एक्सिस टाइम है, अलोंग वाई एक्सिस हमने क्या लिया है, वेलोसिटी। और वेलोसिटी आपकी किसमें है, किलोमीटर पर आवर में। तो आप कैसे इसको डिफाइन करेंगे, राइट। तो आप यहाँ देखें, अगर आप इस ग्राफ के लिए एक बात हमेशा ध्यान रखना बेटा, शॉर्टकट आपको बताती हूँ। अगर आपका ग्राफ प्लॉट है वेलोसिटी और टाइम के वर्सेस और आप एरिया निकालते हैं तो आपको डिस्टेंस मिलता है, राइट। अगर आप इस शेडेड पोर्शन का, ये जो ब्लू पोर्शन है, इसका एरिया निकालते हैं तो आपको डिस्टेंस ट्रेवल पता चलेगा। उसके लिए क्या है, ये एक रेक्टेंगल है, इसका एरिया क्या होता है, लेंथ इनटू ब्रेथ, वो आप निकालें।
आपके पास यहाँ पे ये पूरे पैराग्राफ में बात बताई गई है कि अगर आप इसका कैलकुलेट करना चाहते हैं कि किस वेलोसिटी पे, देखो आपके यहाँ पे चेक करें टाइम इंक्रीज हो रहा है लेकिन वेलोसिटी आपकी कांस्टेंट है, है ना, 40 ही है। तो अगर आप ये देखना चाहते हैं कि इतनी स्पीड से वो जो आपका ऑब्जेक्ट है, जो मूविंग ऑब्जेक्ट है, उसने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया, तो आप वो फाइंड आउट कर सकते हैं। तो आप यहाँ पे देखें लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ आप निकालेंगे, सारी वैल्यू आपके पास है ग्राफ से। सो एरिया ऑफ रेक्टेंगल जो आपकी है ए बी सी डी, वो आपको क्या देगी, यहाँ से डिस्टेंस के बारे में बताएगी। सो डिस्टेंस आप कैलकुलेट कर सकते हैं। आगे इस वाले पोर्शन में क्या बताया गया है, we can also study about uniformly accelerated motion by plotting its velocity time graph. Consider a car being driven along straight road, testing its engine. Suppose a person sitting next to the driver records its velocity every after 5 seconds. आप ये टेबल देखें, इस टेबल में टाइम के साथ में वेलोसिटी मीटर पर सेकंड और किलोमीटर पर आवर में आपकी ली गई है, right. The velocity of the car in kilometre per second, kilometre per hour as well as metre per second at different instant of time आपकी शो की गई है इसके अंदर। नेक्स्ट आप देखें, अग-, अब अगर आप इसका ग्राफ प्लॉट करना चाहते हैं उस टेबल से, तो आपका ग्राफ आएगा ये वाला, ठीक है। अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात है, वेलोसिटी टाइम का ग्राफ है, जैसे यहाँ पे भी आपका ग्राफ किसका था, वेलोसिटी टाइम का। तो यहाँ पे आपको बताया गया है अगर आप एरिया निकालते हैं तो आपको मिलेगा डिस्टेंस, लेकिन अगर आप यहाँ से इसका स्लोप निकालते हैं बेटा, राइट, आप यहाँ देखें स्लोप निकालते हैं तो आपको क्या चीज मिलेगी, राइट, स्लोप निकालेंगे तो आपको मिलेगी एक्सेलरेशन, राइट। ऐसे ही अगर आप इस शेडेड पोर्शन का दोबारा से एरिया निकालेंगे तो आपको इस केस के लिए भी दोबारा से क्या मिल जाएगा, आपका डिस्टेंस मिल जाएगा। लेकिन अगर आप इस ग्राफ का एरिया निकालना चाहते हैं तो आपको इस फिगर को टू पार्ट में रिजोल्व करना पड़ेगा। आप ये देखें ए ई डी ये एक ट्राइंगल है, ए डी सी बी ये एक आपके पास क्या है, स्क्वायर है। आप एक इसको ट्रेपिजियम भी मान सकते हैं, या आप क्या कर सकते हैं, area of triangle plus area of square भी आप दोनों का एरिया निकाल के ऐड कर सकते हैं, आंसर आपका सेम आएगा। आपकी जो बुक में करवाया गया है मैं वो आपसे डिस्कस करती हूँ। ये जो मैंने आपको बताया है ये वर्बली यहाँ पे सारा लिखा गया है। ये देखें आप, the distance travel by the object represented by the area A B C D under the graph, ये जो आपका फिगर दिया गया है। Since the magnitude of the velocity of the car changing due to acceleration, the distance as traveled by the car will be given by the area under the curve या under the graph velocity time. So area निकालने के लिए देखो आपने क्या किया है, इसने क्या यूज किया है, area of rectangle plus area of triangle. Okay fine.
आई थिंक ये प्रॉपर स्क्वायर ना, ना होके आपका क्या है, थोड़ा रेक्टेंगल है। यस यस, क्योंकि यहाँ पे आपका पॉइंट ये टू से थोड़ा लेस है और यहाँ पे एग्जैक्ट टू आपकी डिवीजन है। Yes, this is not a square, this is rectangle. Okay, so area of rectangle plus area of triangle. Area of rectangle का formula length into breadth, area of triangle का one by two base into height बोल सकते हो या परपेंडिकुलर डिस्टेंस बोल सकते हो। दोनों की वैल्यू आपके पास है, कैलकुलेट करके आप डिस्टेंस निकाल सकते हो। नेक्स्ट जो ग्राफ दिखाए गए हैं आपके वो क्या है, velocity time graph of an object in non uniform accelerated motion. आप यहाँ पे देखें टाइम इंक्रीज हो रहा है लेकिन वेलोसिटी आपकी डिक्रीज हो रही है। यहाँ पे क्या है, टाइम जब इंक्रीज होगा जीरो से लेके आपका यहाँ तक तो आपकी वेलोसिटी इंक्रीज है, फिर डिक्रीज है, फिर इंक्रीज, तो इसको बोलेंगे नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेटेड motion. तो ये भी आपका सारा यहाँ पे बताया गया है कि नॉन यूनिफॉर्म के लिए ग्राफ कैसे प्लॉट किया जाता है। सो आई होप आपको यहाँ पे क्लियर है यहाँ तक की चीजें। नेक्स्ट आपके पास है equation of motion by graphical method, very very important topic. आपकी तीन इंपॉर्टेंट इक्वेशंस हैं जो हम ग्राफ से ड्राइव करेंगे। V is equal to U plus A T, S is equal to U T plus half A T square, two A S equal to V square minus U square. आपको मैं यहाँ पे तीन चार चीजें बताना चाहती हूँ। You symbol होता है इनिशियल वेलोसिटी का, वी सिंबल है फाइनल वेलोसिटी का, ए सिंबल है एक्सेलरेशन का और टी सिंबल है टाइम का। सो बस ये चार ही सिंबल आपके लिए गए हैं और ये तीन जो डिफरेंट डिफरेंट इक्वेशंस बोल लो, फॉर्मूलाज बोल लो, ये कैसे आपके डिफाइन होंगे, ये आपका टॉपिक है। एग्जाम के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। आपके बहुत सारे सोल्ड एग्जाम्पल, एक्सरसाइज के क्वेश्चन इन इक्वेशन पे बेस्ड हैं, तो बहुत ध्यान से सुनना। इस वीडियो के बाद मैं बोर्ड वाली वीडियो भी बनाऊँगी जिसमें आपको सारा ये कैलकुलेशन मैं बोर्ड पे भी करके दिखाऊँगी। तो किसी स्टूडेंट को अगर बुक से डाउट रह गया है तो आप प्लीज मेरी बोर्ड वाली वीडियोस को पक्का देखना, उसमें मैं इसको कंप्लीट बोर्ड पे आपके लिए एक्सप्लेन करूँगी जैसे आपका क्लास टीचर करता है। बुक को करवाने का मेरा मेन मोटिव है बेटा, क्योंकि कई बुक बच्चों को ncert की बुक को पढ़ना बोर लगता है, उनको लगता है पता नहीं क्या है, कोई समझा दे तो हमें ज्यादा इजी रहेगा। इस पर्पज से मैंने आपके लिए ncert की बुक का मैंने वीडियो बनाया है, ताकि जिन बच्चों को बुक से रीडिंग करने की आदत है उनको भी हेल्प मिले, जिनको हैबिट नहीं है उनकी भी हैबिट बन जाए, क्योंकि NCERT book are the best book according to me, right. So इसको स्टार्ट करते हैं इस मेथड को। तो इसको स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले आपको ये ग्राफ को समझना होगा। तो ग्राफ में देखिए कुछ नहीं है, सबसे पहली जो इक्वेशन है फर्स्ट वाली, उसको बोला जाता है equation for velocity time relation. इसमें वेलोसिटी और टाइम का रिलेशन बोला जाता है। तो इसके लिए तीनों इक्वेशन के लिए ग्राफ सेम रहेगा, लेकिन उनका पर्पस थोड़ा थोड़ा डिफर हो जाएगा। आप यहाँ देखिए इस ग्राफ में अलोंग एक्स एक्सिस टाइम लिया गया है, अलोंग वाई एक्सिस वेलोसिटी ली गई है। स्टार्टिंग में आपका जो भी ऑब्जेक्ट है वो आपका रेस्ट पे नहीं है, मतलब जब आपका टाइम जीरो है तो उसकी कुछ ना कुछ वेलोसिटी है इनिशियल जो कि डिफाइन की गई है यू से। You velocity से वो आपका ट्रेवल करता है और बी पॉइंट तक जाके उसकी फाइनल वेलोसिटी हो जाती है वी। इसका मतलब ये जो वेलोसिटी है आपकी, अगर मैं अलोंग वाई एक्सिस देखूँ तो ये वी है, मीन्स इनिशियल वेलोसिटी यू है जीरो ना होके, और फाइनल वेलोसिटी है वी। अब ए पॉइंट से एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ की गई है और इस पूरे जो आपको दिख रहा है ग्राफ, इसमें ओ ए डी सी एक रेक्टेंगल है, ए बी डी आपके पास एक ट्रायंगल है। सो इन्हीं की हेल्प से हम तीनों इक्वेशंस को ड्राइव करेंगे। सो let us start. आप यहाँ पे देखें जो जो बातें बताई गई हैं वो आपको पहले सीखनी है। ये स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं। इस ऊपर वाले पैराग्राफ में जो मैंने अभी आपसे डिस्कस किया गया वो सारी बातें दी गई हैं। ये बोलता है let us draw A D parallel to O C. ये देखें ए डी हमें ड्रॉ करना है ओ सी के पैरेलल, ठीक है। डोटेड लाइन जो ड्रॉ की गई है, मैं आपको थोड़ा सा जूम करके दिखाती हूँ। ये देखो dotted line, so A D draw parallel to O C, वो हमने ड्रॉ किया। बीसी को क्या लिख सकते हैं, बी डी प्लस में डीसी। देखो बीसी इस पूरे को क्या लिख सकते हैं, बी डी प्लस में डीसी, इन दोनों का सम। और डीसी, डीसी को लिख सकते हैं ओ ए। डीसी देखें, DC, DC is parallel to O A. अगर ये एक रेक्टेंगल है तो रेक्टेंगल में आमने सामने वाली साइड इक्वल होती है, तो डीसी को हम क्या लिख सकते हैं, ओ ए के पैरेलल। उसके बाद बीसी हमारे पास है वी और ओ ए हमारे पास है यू। मैंने आपको यहां पे भी बताया था ओ ए हमारे पास है यू और ये पूरी कंप्लीट बीसी। अगर आप यहां देखें, अगर मैं इस लाइन पे यहां पे डिफाइन करूं तो ये आपके पास है वी, ये और क्योंकि ये पैरेलल है तो बी सी भी आपके पास वी आ जाएगा। तो प्यारे बच्चों ये देखें, ये आपके पास वी है, है ना, और ये आपके पास यू है। तो ये जो डिस्टेंस है बी डी, क्या मैं इसको v माइनस यू नहीं लिख सकती बेटा, यहां से लेके यहां तक के डिस्टेंस को, इसको भी हम यूज करेंगे आगे, ठीक है। आई होप आपको ये चीज क्लियर है। आगे देखें, ये बोलता है एक्सेलरेशन किसी ऑब्जेक्ट की कैसे निकालेंगे। एक्सेलरेशन का फॉर्मूला हमने डिस्कस किया था, change in velocity upon time taken. Change in velocity मतलब बीडी, फाइनल वेलोसिटी। आप ये देखें, यहां से लेके यहां तक के डिस्टेंस को माइनस करेंगे तो वो ये आपका डिस्टेंस है, ये, ये डिस्टेंस, राइट। सो इसका मतलब बीडी अपॉन में एडी, एडी को पैरेलल किसके लिखा था, ओए के। अब यहां से Not O A, O C, O C आपके पास है टी, ये चेक करें आप, ओ सी ये आपका अलोंग एक्स एक्सिस, ओ से लेके सी आपके पास क्या है टी, तो वो हमने टी लिखा। क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो बी डी आपके पास क्या आ जाएगा ए टी। अब ये देखें बेटा आप, इक्वेशन 8.8 और 8.9, 8.8 और 8.9 को आप कंपेयर करें, so v is equal to u plus A T आपके पास आ जाएगी फर्स्ट डिजायर्ड इक्वेशन। तो आपको पहली इक्वेशन है जो फर्स्ट है जो equation for velocity time relation निकालने के लिए आपको सबसे पहले क्या याद रखना पड़ेगा, आपको एक्सेलरेशन का फॉर्मूला याद रखना पड़ेगा। एक्सेलरेशन के भी फॉर्मूला से पहले ये सारी चीजें आप लिख लेना ग्राफ की मदद से। एक बार आपने ग्राफ की मदद से ये सारी चीजें लिख ली, उसके बाद ये स्टेप आपको लर्न करना पड़ेगा बेटा कि एक्सेलरेशन का फॉर्मूला होता है change in velocity upon time taken, ठीक है। फिर change in velocity upon time taken के बाद आपको क्रॉस मल्टीप्लाई करना है दोनों इक्वेशन को कंपेयर करके। बीडी थी ना आपके पास ये डिस्टेंस v माइनस यू, इन दोनों को कंपेयर करके आपको ये रिलेशन निकालना है। Next is equation for position time relation. Position और टाइम रिलेशन निकालने के लिए मींस ये जो इक्वेशन है U T plus half A T square, इसको बोलते हैं पोजीशन टाइम रिलेशन। ये निकालने के लिए हमें थोड़ा सा कुछ लर्न करना पड़ेगा आपको। ये वाला स्टेप आपको निकालना है area of O A B C. देखो मैंने आपको बताया था ना, ये एक ट्रेपिजियम भी है या आप इसको दो फिगर मान सकते हो, रेक्टेंगल प्लस में ट्रायंगल। आप ये देखो ओ ए बी सी, मैं आपको हिंट बताऊंगी, आ, कई बच्चों को थोड़ा सा ना कंफ्यूजन होता है, उनको बड़ी दिक्कत आती है। अब ये देखो बेटा, इस इक्वेशन में U T plus half A T square है, दो चीजों का ऐड है, है ना, तो इसीलिए हमें निकालना है एरिया। अगर हम अकेला एक डायग्राम का एरिया निकालेंगे ट्रेपिजियम का, तो हमारे पास तो सिर्फ एक इक्वेशन आएगी, हमें तो कितनी चाहिए, दो चाहिए हैं। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ आप इसको ऐसे लर्न करना कि हम एक बार तो क्या करेंगे, रेक्टेंगल का एरिया निकालेंगे, एक बार किसका निकालेंगे, ट्राइंगल का, दोनों को ऐड करेंगे अगर हमें ये वाली इक्वेशन चाहिए है। ये आपके लिए शॉर्टकट बता रही हूं मैं। तो ये देखें आप, एरिया ऑफ रेक्टेंगल आपका क्या होता है, लेंथ इंटू ब्रेथ, और ट्राइंगल का one by two base into height. O A आपके पास यू है, ओ सी आपके पास टी है, ए डी आपके पास स्मॉल टी, और बी डी आपने यहां से निकाला था ना रिलेशन फर्स्ट इक्वेशन से, B D is equal to A T, वो आप डायरेक्ट पुट कर सकते हो। सारे रिलेशन को पुट करोगे तो आपके पास सेकंड वाली डिजायर्ड इक्वेशन आ जाएगी, राइट। थर्ड इक्वेशन है, उसका नाम है equation for position velocity relation. देखो इसमें कहीं पे भी टाइम नहीं है प्यारे बच्चों, पोजीशन और वेलोसिटी है। अब ये देखो, अब हम ये रिलेशन डिफाइन करेंगे, इसमें देखो कहीं पे भी टाइम नहीं है, सिर्फ पोजीशन और वेलोसिटी की बात हो रही है। सो, इसको निकालने के लिए आपको इसी सेम डायग्राम से अब की बारी इस वाले फिगर का एरिया निकालना है। अब की बार हम यूज करेंगे ट्रेपिजियम वाला फॉर्मूला, क्योंकि हमें तो सिर्फ एक ही टर्म चाहिए है, ठीक है, दो टर्म नहीं चाह के हमें एक टर्म चाहिए है। और आप खुद भी देखो इस वाले टर्म में कहीं पे वन बाई टू ए, आप बोलोगे कि मैम देखो यहाँ पे तो वी स्क्वायर भी और यू स्क्वायर भी माइनस है, तो दो टर्म है। नहीं बेटा, आप इसको ऐसे लर्न नहीं करो। ये वाले फॉर्मूला में वन बाई टू एक टाइप से क्या लग रहा है कि जैसे ट्रायंगल का एरिया निकाल रखा है, इसमें आपको कहीं पे लग रहा है ट्रायंगल का एरिया निकाल रखा है, है ना, तो इसमें आपको ट्रेपिजियम वाला फॉर्मूला अप्लाई करना है। सेम डायग्राम पे ओ ए बी सी के ऊपर ट्रेपिजियम का फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, एरिया निकालेंगे। तो आप यहां देखें एरिया ऑफ ट्रेपिजियम क्या होता है, one by two sum of parallel side into में परपेंडिकुलर डिस्टेंस। ये देखें ओ ए ये जो साइड है ये बी सी साइड के पैरेलल है और ये ओ सी परपेंडिकुलर डिस्टेंस है, तो ये हमने यहां पे लिखा फॉर्मूला वैल्यू पुट की। अब कई बच्चे यहां पे आके कंफ्यूज हो जाते हैं कि मैडम अब क्या करें। अब आप एक सिंपल सी बात सोचो बेटा, क्या इस थर्ड इक्वेशन में कहीं पे भी टाइम दे रखा है? नहीं दे रखा। तो हमें क्या करना है, हमें यहां से इस टी को रिमूव करना है, कैसे करके, ये वाले टी को, मीन्स इस टी की वैल्यू को कहीं से निकाल के पुट कर देना, पुट कर देना है। तो हम मदद लेंगे फर्स्ट इक्वेशन की। फर्स्ट इक्वेशन से टी की वैल्यू को निकालना, ठीक है। टी की वैल्यू कैसे निकलेगी, देखो यू यहाँ पे पॉजिटिव है, उधर जाके नेगेटिव हो जाएगा, है ना। ए टी के मल्टीप्लाई में नीचे आके डिवाइड में हो जाएगा, तो आपके पास निकल जाएगी टी की वैल्यू। इस टी की वैल्यू को आप यहां पुट कर देना इक्वेशन में, तो आपके पास ये रिलेशन आएगा। अब मैथ्स की हेल्प लेते हैं। मैथ्स में एक फॉर्मूला होता है A plus B A minus B, तो फॉर्मूला क्या होता है, A square minus B square. अब वो वाला फॉर्मूला अप्लाई करके क्रॉस मल्टीप्लाई करके ये थर्ड रिलेशन निकाल सकते हैं। सो I hope मैंने पूरी कोशिश की है कि मैं आपको ये, अ, क्लियर करवाऊं बेटा, लेकिन फिर भी अगर किसी स्टूडेंट को डाउट है तो वीडियो को पॉज करके देख लेना, अदरवाइज जो मैं बोर्ड वाली वीडियो बनाऊंगी आप उस, उसको देख के इस टॉपिक को और अच्छे से क्लियर करना। तो खुश हो जाओ, लास्ट टॉपिक है आज की क्लास का, मैं आपको और ज्यादा देर बोर नहीं करने वाली हूं। Last topic is uniform circular motion. आप एक बात बताएं बेटा, जब आपका ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी चेंज होती है तो उसको हम क्या बोलते हैं, एक्सेलरेशन, है ना। The change in velocity could be due to change in the magnitude of the direction. ये स्टूडेंट आप यहां देखें, velocity could be change in magnitude और डायरेक्शन ऑफ द motion और बोथ। वेलोसिटी को कब माना जाता है कि वो चेंज हो रही है, या तो उसका मैग्नीट्यूड चेंज हो या उसकी डायरेक्शन चेंज हो। लेकिन एक चीज सोचो, can you think an example when an object does not change its magnitude, जब वो मैग्नीट्यूड चेंज नहीं कर रहा है, हर बार उसकी जस्ट वेलोसिटी चेंज होती है, but only its direction of motion, velocity को सिर्फ डायरेक्शन ऑफ motion को चेंज करें तो क्या, कैसा motion होगा। एक एग्जाम्पल लिया है यहाँ पे प्यारे बच्चों, ये ऐसे आपको समझाना चाह रहा है यहाँ पे कि देखो वेलोसिटी के पास दो चीज है, मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन। अगर हम मैग्नीट्यूड को तो सेम रखें और डायरेक्शन हर बार चेंज करें तो क्या होगा, तो वो आपका सर्कुलर motion होगा। ये इसने बताने की कोशिश की है अलग-अलग डायग्राम से। तो यहाँ पे देखें, इस वाले पैराग्राफ में, ये वाले पैराग्राफ में क्या बताया गया है कि आपके पास सपोज क्लोज पाथ है, पहला एक रेक्टेंगल है, इस रेक्टेंगल में एक बंदा या कोई एक एथलीट है, वो हर बार अपना एक राउंड कंप्लीट करता है, वो ए से बी पे जाएगा तो फिर वो अपनी डायरेक्शन को चेंज करेगा, फिर बी से सी पे जाएगा, फिर सी से डी पे और डी से ए पे। तो एक रोटेशन में कितनी बार डायरेक्शन चेंज की उसने, चार बारी। अगर मैं एक हेक्सागन की बात करूं, फिर एक ले रहा है नेक्स्ट में सपोज इंस्टेड ऑफ एक रेक्टेंगल वो हेक्सागोनल शेप को के अलोंग मूव कर रहा है तो वो सिक्स टाइम अपने पाथ को चेंज करेगा, मींस डायरेक्शन को चेंज करेगा। अगर मैं ऑक्टागन की बात करूं तो एट टाइम। आप इमेजिन कर सकते हैं अगर वो इनफाइनाइट टाइम अगर चेंज करे डायरेक्शन, तो इसका मतलब वो हर बार जीरो या पॉइंट डिस्टेंस को ट्रेवल करे तो वो एक टाइप से सर्कुलर motion को मूव कर रहा है। ये आपको समझाया गया है यहाँ पे। ये देखें, what would happen to the shape of the track as we move या going to increase the number of sides indefinitely. Indefinitely मतलब इनफाइनाइटली अगर उसको हम चेंज करें तो आपका जो ट्रैक होगा उसकी शेप होगी circular. So if the athlete move with the velocity of constant magnitude along the circular path, the only change in the velocity is due to its change in direction of the motion. ये किसका एग्जाम्पल है? एक्सेलरेटेड motion का। यूनिफॉर्म सर्कुलर motion का दूसरा नाम क्या है? एक्सेलरेटेड motion है। अब सब बच्चों को पता है एक सर्कल की सरकमफेरेंस अगर रेडियस आर है तो उसका फॉर्मूला होता है टू पाई आर, राइट। अगर वो टी टाइम लगाता है एक रोटेशन के लिए तो उसकी वेलोसिटी कैसे निकाल सकते हैं हम? टू पाई आर बाई में T. When an object move in a circular path with uniform speed, its motion is called uniform circular motion. एक एक्टिविटी भी बताई गई है, वैसे तो मैं इस एक्टिविटी की सेपरेट वीडियो बनाऊंगी, लेकिन आपका जो ये लास्ट वाला पैराग्राफ है प्यारे बच्चों, ये सारा बेस्ड है आपका इस एक्टिविटी पे। इस एक्टिविटी में सपोज एक बच्चा है, उसने थ्रेड एक ले रखा है और उसके एक एंड पे एक स्टोन को टाई कर रखा है, बांध रखा है, और दूसरे एंड को एक हैंड से ये रोटेट करवा रहा है ऐसे सर्कुलर motion में, ऐसे वर्टिकल सर्कल बना रहा है या हॉरिजॉन्टल सर्कल भी बना सकता है ये। तो क्या होगा आप यहां देखें, अगर ये इसको रिलीज कर दे तो ये आपका, मैं आपको अगर इस पर ड्रॉ करके दिखाऊं, अगर ये इसको रिलीज कर देगा, छोड़ देगा, तो ये आपका यहां से मूव करेगा। अगर इस पॉइंट पे स्टोन छोड़ेगा तो ये ऐसे मूव करेगा, यहां पे छोड़ेगा तो इसकी डायरेक्शन ये होगी, है ना। आपको ऐसा motion कहां कहां देखने को मिलता है?
आपको ऐसा मोशन मून का देखने को मिल सकता है, अर्थ का, सैटेलाइट्स का, क्योंकि सारे ये किसी चीज के रिस्पेक्ट में आपका मूव करते हैं। तो इस पैराग्राफ में बताया गया है अगर आप स्टोन को रिलीज करते हैं तो वो कॉन्टिन्यूअस मूव करेगा, जिस डायरेक्शन में मूव कर रहा है उसी डायरेक्शन में उस टाइम पे। जैसे अगर यहाँ पे रिलीज करेंगे तो इस टाइम पे जो डायरेक्शन होगी उसमें मूव करता रहेगा, इस पॉइंट पे करोगे तो इसमें, इस पॉइंट पे करोगे तो इस पे, तो जिस टाइम पे जिस पॉइंट पे करोगे वो उसी डायरेक्शन में आपका मूव करेगा। So when an athlete throw a hammer और डिस्कस इन अ स्पोर्ट्स मीट, एक इंस्ट्रूमेंट होता है जो स्पोर्ट्स मीट के अंदर कोई स्पोर्ट्समैन आपका थ्रो करता है, तो उस टाइम पे सर्कुलर मोशन के बाद वो जब रिलीज करता है तो वो अपने डिजायर्ड पोजीशन पे, डिजायर्ड डायरेक्शन पे वो जाती है। Just like the piece of stone in the activity describe above, there are many more familiar example of object जो मैंने आपको यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन के डिस्कस किए हैं। सो आई होप आपको ये पूरा कंप्लीट चैप्टर क्लियर है। So thank you very much, आपने वीडियो को लास्ट तक देखा। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया प्यारे बच्चों कि मैं सेपरेट सेपरेट वीडियोस बनाऊंगी आपकी। एक वीडियोस में, एक वीडियो में सिर्फ आपके ये इंटरनल जो इंटेक्स्ट क्वेश्चन है इनको सोल्व करूंगी, आपके ये ncert के एग्जाम्पल सोल्व करूंगी, एक में आपकी एक्टिविटीज होंगी सारी, और एक में आपके ये ncert के क्वेश्चन आंसर को मैं सोल्व करूंगी, और एक आपका वीडियो बनाऊंगी जिसके अंदर मैं आपको सारे ये टॉपिक्स आपके दोबारा से आपकी मैं बोर्ड पे डिक्टेट करूंगी। बोर्ड पे आपको मैं जैसे क्लास में आप टीचर आपका पढ़ाता है वैसे आपको करवाऊंगी। So bye everyone, take care.